प्रायोजक Bajaj almond drops hair oil, nourished hair, stylish you और स्लाइस, इसके सामने सब फीके पड़ जाएंगी।
Hum Phir Milenge, Hum Phir Milenge.
मैंने की सूरज की तमन्ना अपने हाथ जलाए,
अपने हाथ जलाए।
मेरे सपने आंसू बनकर मेरी आंख में आए,
मेरी आंख में आए।
मुझे इसकी उम्मीद भी अब नहीं है।
कि हम फिर मिलेंगे।
प्रिया बहुत ही अच्छी लड़की है, समझदारी की बातें कर रही थी वो।
हाँ, नरेंद्र से बातचीत करने के बाद बहुत खुश नजर आ रही थी। मुझे लगता है उसे पसंद आ गया नरेंद्र। हाँ, मंगनी नहीं करेंगे हम लोग, सीधी शादी कर देंगे।
<laughs> हाँ, वो तुम्हारा डिपार्टमेंट है, जैसा तुम कहो।
इतनी बेचैनी हो रही है मुझे, जी करता है अभी फोन करके संतोष से पूछ लूं कि प्रिया ने नरेंद्र के बारे में क्या कहा।
अरे इतनी भी जल्दी क्या है, उन्हें थोड़ा समय दो सोचने के लिए। लगता है उन्हीं का फोन होगा, शायद हमसे ज्यादा जल्दी वो नहीं।
हेलो, हाँ संतोष, अरे don't be so formal, हमें भी बहुत खुशी हुई तुम यहाँ आई। हम भी प्रिया के बारे में ही बातचीत कर रहे थे। भाई तुम्हारे भाई साहब को तो तुम्हारी प्रिया बहुत पसंद आई। हाँ बिल्कुल, हम भी तो यही चाहते हैं, पर तुमने बताया नहीं कि प्रिया ने क्या कहा नरेंद्र के बारे में। अच्छा, ऐसा कहा। Okay Santosh, give me some time, इस बारे में हम विचार करेंगे। हाँ हाँ, जल्दी बताएंगे। बाय।
क्या कहा उन्होंने? वो राजी तो है ना?
उन्हें नरेंद्र से ज्यादा वीरेंद्र पसंद आया। प्रिया भी वीरेंद्र से ब्याह करना चाहती है। संतोष जानना चाह रही है कि हमें ये रिश्ता मंजूर है या नहीं।
हम फिर मिलेंगे।
चांदनी जी, अगर आपका चिंतन पूरा हो गया हो तो जरा यहाँ आकर आप मेरी मदद कर देंगी? भाई ये कमरा सिर्फ मेरा नहीं है, तुम्हारा भी है।
रमा प्लीज, इस वक्त मैं मजाक के मूड में नहीं हूँ। सर में भी बहुत दर्द हो रहा है।
अरे तो मैं कहाँ मजाक कर रही हूँ, मैं भी तो सच ही कह रही हूँ। और वैसे भी ये जो आपके सिर का दर्द है ना, ये तो यूं मिनटों में चला जाएगा अगर आप ये चिंता करना छोड़ दें।
मेरा तो मन करता है कि मैं कहीं दूर चली जाऊं जहां पर कोई भी ना हो, ना ही कोई मुझसे हाल पूछने वाला और ना ही मुझसे कोई सवाल करने वाला।
अच्छा, अगर दुनिया में वाकई ऐसी कोई जगह है ना तो मुझे भी बताना, मैं भी तुम्हारे साथ ही चल पड़ूंगी।
क्यों, तुम क्यों चलोगी? तुम्हें भला क्या परेशानी?
अरे चांदनी, मुझे क्या परेशानी? अरे भाई मैं तो यहाँ पे रोज रोज ना खाना पका पका कर थक गई हूँ। अरे रोज वही आटा मारो, रोटियां बनाओ, सब्जी बनाओ और फिर जाकर थक कर सो जाओ। अरे ये जिंदगी भी कोई जिंदगी है? और मंगल जी भी 2-4 दिन को आते हैं, मीठी मीठी बातें करते हैं और उसके बाद गायब हो जाते हैं। शादी करने की बात तो करते हैं लेकिन शादी करते नहीं। मुझे तो ना चांदनी लगता है कि एक दिन मंगल जी आएंगे और कहेंगे, अरे चांदनी बहन हम ना शादी कर रहा हूँ, तुम जरूर आना और रमा बहन को भी साथ में लेकर आना।
फिर तुम क्या करोगी?
मैं तो बस उस लड़की का नाम पता पूछूंगी, उसके घर जाऊंगी और घर जाकर उसका मुंह नोच लूंगी।
मुझे पूरा यकीन है कि तुम यही करोगे। लेकिन रमा, मंगल भैया ऐसे नहीं है, वो तुम्हें बहुत चाहते हैं और वो तुम्ही से ब्याह करेंगे। तुम बहुत भाग्यशाली हो क्योंकि तुम्हें मंगल भैया जैसे जीवन साथी मिले।
लेकिन चांदनी, मुझे एक बात बता, तुम प्रकाश से शादी करने के लिए राजी क्यों हो गई? अपनी माँ की खातिर या फिर ये भी तुम्हारी कोई जिद है?
कैसी जिद?
शायद तुम ये साबित करना चाहती हो कि इस दुनिया में सिर्फ वीरेंद्र जी ही नहीं बल्कि और भी लोग हैं जो तुमसे शादी करने के लिए तड़प रहे हैं।
कमाल है रमा, तुम मजबूरी को जिद का नाम दे रही हो।
लेकिन चांदनी, क्या इस मजबूरी को तुम जिंदगी भर निभा सकोगी?
कल क्या होने वाला है वो किसे पता। मैंने अपने आप को वक्त के हवाले कर दिया, अब जो मेरे भाग्य में लिखा है ना वही होगा।
मम्मा थोड़ी चाय और देना।
उस दिन तुम्हारी और प्रिया की कमरे में क्या बात हुई?
क्यों, आप क्या पूछ रही हैं?
पहले तुम ये बताओ, तुमने प्रिया से क्या बात की?
किसी ने कुछ कहा आपसे?
तुम्हारी मम्मी तुमसे सीधा सवाल पूछ रही है, तुम जवाब क्यों नहीं देते? What's your problem?
Daddy कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम तो बस यहीं चैनल इधर उधर की बातें कर रहे थे और प्रिया ने पूछा कि तुम्हारी हॉबीज क्या हैं, तो मैंने भी कह दिया दोस्तों के साथ घूमना, तफरी करना, यही मेरी हॉबीज हैं। और हाँ, फिल्में देखना और किताबें पढ़ना, मुझे इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। और मैंने उसे कह दिया अगर तुम्हें अच्छा लगता है तो मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा, you can do what you like.
तब फिर संतोष भाभी ने ऐसा ऐसा क्यों कहा?
क्या कहा उन्होंने? मैंने आपसे एक सिंपल सवाल पूछा है, इस बात का जवाब नहीं दोगे आप लोग?
उन्होंने कहा कि प्रिया तुमसे ब्याह नहीं करना चाहती।
व्हाट? मतलब वो मुझसे शादी नहीं करना चाहती? और वजह?
वो मैंने नहीं पूछा। मुझे ऐसा लगा कि शायद तुमने ऐसी कोई बात कर दी होगी जिसके कारण।
आपकी सहेली ने आपके बेटे की इंसल्ट कर दी और आपने ये तक नहीं पूछा इसकी वजह क्या है?
तुम मामा से इस तरह से बात नहीं कर सकते। अगर तुम्हें जानना है तो वहां फोन लगा के पूछो।
फोन नहीं करूंगा मैं, प्रिया के घर जाकर उसकी मम्मी पापा के सामने पूछूंगा आखिर उसने मुझे रिजेक्ट क्यों किया।
क्या फिजूल बातें कर रहे हो तुम? उनसे जाकर ये सवाल पूछोगे?
और किससे पूछूं? ये कोई मामूली बात नहीं है डैडी। उस लड़की ने बिना बताए मुझे रिजेक्ट कर दिया है। It's very insulting.
रोको इसे, ये तो जाएगा और पूछेगा।
नरेंद्र के नेचर से क्या तुम वाकिफ नहीं हो? न वो समझेगा न रुकेगा।
दूध उबाल दिया ना?
मेहमानों के लिए इतने सारे पकवान बनाए, वो लोग तो बिना खाए ही चले गए। अब इतनी सारी मेहनत हमारी पानी में फेंक। अब ये लोग तो बासी खाना खाते नहीं, अब ये डेगचे उठाकर गांव में भिजवाने होंगे, बेचारे गरीब लोग खा ले।
तो क्या हुआ महाराज, गरीब लोग आपको दुआएं देंगे।
अरे ये गांव वाले बड़े नाशुक्रे हैं, नेकी कर दरिया में डाल, ये तो वही मामला हो जाता है।
लेकिन महाराज, ये मेहमान लोग सब इतनी जल्दी क्यों चले गए? वो तो यहीं रुकने वाले थे ना रात को।
हमको तो बस इतना मालूम है कि छोटे सरकार प्रिया मेम साहब को अपने कमरे में ले गए थे कुछ खास बात करने के लिए। मुझे तो लगता है वहां जरूर कोई तनातनी हो गई होगी। थोड़ी देर बाद प्रिया मैडम वापस आई और अपने मम्मी पापा से बोली,
दूध उबाल दिया ना?
मेहमानों के लिए इतने सारे पकवान बनाए, वो लोग तो बिना खाए ही चले गए। अब इतनी सारी मेहनत हमारी पानी में फेंक। अब ये लोग तो बासी खाना खाते नहीं, अब ये डेगचे उठाकर गांव में भिजवाने होंगे, बेचारे गरीब लोग खा ले।
तो क्या हुआ महाराज, गरीब लोग आपको दुआएं देंगे।
अरे ये गांव वाले बड़े नाशुक्रे हैं, नेकी कर दरिया में डाल, ये तो वही मामला हो जाता है।
लेकिन महाराज, ये मेहमान लोग सब इतनी जल्दी क्यों चले गए? वो तो यहीं रुकने वाले थे ना रात को।
हमको तो बस इतना मालूम है कि छोटे सरकार प्रिया मेम साहब को अपने कमरे में ले गए थे कुछ खास बात करने के लिए। मुझे तो लगता है वहां जरूर कोई तनातनी हो गई होगी। थोड़ी देर बाद प्रिया मैडम वापस आई और अपने मम्मी पापा से बोली कि चलो यहाँ से, मुझे परीक्षा की तैयारी करनी। साहब और मेम साहब तो हक्का बक्का रखे, लेकिन हम तो फौरन समझ गए कि ये जरूर कोई बहाना बना रही है, अब तो ये ब्याह अब नहीं होने वाला।
चलो अच्छा है, बच गई बेचारी। आपके छोटे सरकार के साथ शादी करती ना तो जिंदगी भर रोती रहती।
अरे कैसी लड़की हो तुम, हाँ? जिस घर की रोजी रोटी खा रही हो उसी की बुराई करती हो।
बुरा तो आप ही सोच रहे थे महाराज, आप ही ने तो कहा ये ब्याह नहीं हो सकता, है ना रामा?
बहुत होशियार लड़की हो तुम लोग, हमेशा हमको फंसाने के लिए सोचती रहती हो। अगली बार से हम अपने मन की बात तुम लोगों को बिल्कुल नहीं बताऊंगा, बताए दे रहा हूं। हाँ।
चांदनी, आज तो तूने डरा दिया महाराज को।
छोड़ना, अच्छा ही है जो हुआ।
Good morning mamma. Good morning papa.
Good morning बेटा।
Good morning.
ये रही आप लोगों के लिए गरम गरम चाय।
लेकिन चाय तुम क्यों बना कर लाई? सविता क्या कर रही है?
मम्मा, दरअसल वो सविता किचन में काम कर रही थी ना, तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के लिए चाय ले आऊं।
<laughs> ठीक है। हेलो, हाँ जी मैं संतोष बोल रही हूँ। हाँ बेटा, कैसे हो तुम लोग? हम लोग सब ठीक है। हाँ वो है ना, मैं फ़ोन देती हूँ उसे। शिवानी के बेटे नरेंद्र का फ़ोन है, तुमसे बात करना चाहता है।
मुझसे?
मैं उससे क्या बात करूंगी माँ?
उससे खुद ही पूछ लो ना। लो,
आप उसे कह दीजिए कि मैं घर पे नहीं हूँ।
लेकिन मैं उसे कह चुकी हूँ तुम घर पर हो।
आप उसे कहिए कि मैं बिजी हूँ।
अरे बेटा, तुम उसे इस तरह अवॉइड क्यों कर रही हो? मैं फ्रैंकली बता दो कि तुम उसे ब्याह करना नहीं चाहती उसी घर में। ट्राई टू अंडरस्टैंड बेटा, कम ऑन।
बात करो।
Hello.
Hello Priya,
Hi,
how are you?
मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं?
I am not good. बहुत अपसेट हूँ मैं तुमसे। वैसे ये बात मैं तुमसे मिलकर करना चाहता था, लेकिन सोचा कि मिलने से पहले फोन कर लूं। वैसे मैं ये जानना चाहता था कि तुमने मुझे रिजेक्ट क्यों किया है? आखिर क्यों शादी नहीं करना चाहती तुम मुझसे?
वजह बताना जरूरी है।
हाँ, वजह बताना जरूरी है। You have to tell me because I am feeling very insulted.
ठीक है, तुम जानना ही चाहते हो तो सुनो। देखो, मुझे तुम्हारी बातें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। तुम्हारे बात करने का ढंग भी बहुत ही बुरा है। यहाँ तक कि हमारा नेचर भी एक दूसरे से बहुत ही डिफरेंट है।
<laughs> तुम मजाक कर रही हो? हाँ
अब इसमें मजाक की कौन सी बात है? I am serious.
Priya, you so pretty, so young. इतना सीरियस होना ठीक नहीं है। अच्छा काम करते हैं, 2-4 दिन में मैं तुम्हारे घर आता हूँ, तुम्हें कहीं बाहर डिनर पे लेके जाता हूँ, वहां पर आराम से बैठकर इत्मीनान से बातें करेंगे। What do you say?
फिलहाल मेरे एग्जाम्स चल रहे हैं, मैं बाद में सोचूंगी। मामा, अजीब मुसीबत है, वो तो हाथ धो के मेरे पीछे ही पड़ गया है।
नमस्ते Malti aunty, how are you? अच्छा इधर इधर
जी तरह कैसे हो?
एकदम फिट।
आंटी, चांदनी घर पे है?
तुम्हें तो पता है ना, वो सिर्फ शनिवार को मिलती है, अभी तो हवेली में होगी।
मालती आंटी, मैं भी सिस्टर को यही बोल रहा था। एक्चुअली वो क्या है ना कि अपन लोग तो सीधे हवेली जाने वाले थे, पर चांदनी तो उधर मिलती ही नहीं। बोले तो काम में बहुत बिजी रहती है ना बेचारी। और फिर मालती आंटी, लास्ट टाइम ना अपन लोग को उधर कुछ बैड एक्सपीरियंस भी हुआ। बोले तो उधर महाराज नाम का एक जड़िया ना अपन लोगों का बहुत इंसल्ट किया।
अच्छा, बहुत ज्यादा आंटी।
खैर छोड़ो, नेवर माइंड, जो हो गया सो हो गया। हाँ तो मैं ये कह रहा था मदर इन लॉ, मैंने आपको मदर इन लॉ बोला, आपको बुरा तो नहीं लगा ना?
<laughs> अरे बिल्कुल नहीं बेटा, वैसे भी जब तुम दोनों की शादी हो जाएगी तो मैं यही तो कहलाऊंगी।
देखा सिस्टर, अरे Malti aunty is very sporting. अरे हाँ, ये ना चांदनी के लिए ये सब लेकर आया, उसको बोलो इसमें से जो पसंद आवे सब रख लेवे, जो ना पसंद आवे वो वापस कर देवे। ला देना।
अरे वाह,
ये देखो
अरे
कैसा लगा आंटी, पसंद आया?
हाँ हाँ बहुत अच्छी है।
ये चांदनी को पसंद आएगा?
क्यों नहीं, अच्छी चीज किसे पसंद नहीं आती।
ये आंटी, एक बात बोलने का है, मेरे को ना मैरिज का डेट थोड़ा सा जल्दी फिक्स करने का मांगता है।
भैया
नहीं, बहुत घाई नहीं है, पर थोड़ा तो जल्दी फिक्स करने को मांगता है। मैं ना पंडित जी को बोला है, वो एक आध दिन में बहुत अच्छा सा डेट देख के बताएंगा।
ठीक है, तुम तारीख पक्की करके मुझे बता देना, मैं सब तैयारियां कर लूंगी।
Thank you very much, thank you very much Malti aunty, I like you. देखा,
आप तो बहुत खुश हो ना भैया?
बहुत हैप्पी है मैं।
मैं वादा करती हूँ वीरेंद्र जी, मैं हमेशा आपके साथ हूँ। आप हमेशा मुझे आश्वासन देते रहे कि आपके मम्मी डैडी मान जाएंगे, लेकिन मैंने उनका रवैया देख लिया। हमें मजबूरन होटल में रहना पड़ा, इस बात का इतना बड़ा हंगामा बना दिया उन्होंने। मुझे पता है कि आपके मम्मी डैडी शादी के लिए कभी राजी नहीं होंगे, कभी नहीं। सच कहती थी माँ कि मैं सपनों की दुनिया में जी रही हूँ। रेगिस्तान में आने वाली गर्मी को रेत की लहर पानी समझ रही थी। मैं आपको चाहती हूँ और हमेशा चाहती रहूंगी, लेकिन हमारा साथ नामुमकिन है।
और मुझे लगता है कि हमें अब मिलना भी बंद कर देना चाहिए।
वीरेंद्र, यहाँ अकेले बैठे बैठे क्या कर रहे हो? जाओ जाओ बाहर थोड़ी देर घुमाओ, या एक काम करो, कुछ दिन के लिए बंबई चले जाओ, अपने दोस्तों से मिलाओ।
नहीं नहीं मम्मा, मैं यहीं ठीक हूँ।
क्या ठीक हूँ? मैं देख रही हूँ चंद दिनों से तुम बहुत अकेले अकेले रह रहे हो, चुपचाप, क्या बात है?
नहीं मम्मा, बस यूं ही थोड़ा चुप चुप रहने को मन करता है बस।
इसीलिए कह रही हूँ शादी कर लो, एक बार पत्नी आ जाएगी तुम्हारे घर में तो फिर ये अकेलापन, चुप चुप रहना सब दूर हो जाएगा।
लगता है आप ठीक कह रहे हो। हाँ, मुझे शादी कर लेनी चाहिए।
तो सुनो, वो मैंने नरेंद्र के सामने नहीं बताया, पर वो जो प्रिया आई थी ना, वो लड़की,
हाँ, मुझे लड़की आई थी। हाँ हाँ हाँ।
वो तुम्हें पसंद करती है।
<laughs> मुझे मुझे क्यों?
क्यों मतलब? क्योंकि तुम इतने हैंडसम हो, तुम्हारी पर्सनालिटी देखो, तुम्हारे बात करने का तरीका ऐसा है कि कोई भी लड़की फौरन तुमसे शादी करने के लिए राजी हो जाए। <laughs> उसकी माँ संतोष प्रिया को लेकर यहाँ आने वाली है तुमसे मिलने।
मम्मा, दो बातें हैं। पहली बात यह कि जो लड़की नरेंद्र भैया के लिए चुनी गई है, मैं उससे शादी नहीं करना चाहता। और दूसरा ये कि जो खूबियां मैं अपनी बीवी में ढूंढता हूं वो प्रिया में नहीं है।
ओह, क्या खूबियां चाहिए आपको आपकी पत्नी में, हमें बताइए।
सबसे पहली बात, वो रईस घर की नहीं होनी चाहिए। रईस घर की लड़कियां थोड़ी ऐसे नकचड़ी होती है ना, आप जानते हो।
और क्या?
और बस खूबसूरत हो, लेकिन उसे अपनी खूबसूरती पे घमंड नहीं हो। घर के काम काज में रुचि होनी चाहिए, हंसमुख हंसमुख होनी चाहिए, हमेशा मुस्कुराती रहे आपकी तरह।
हाँ हाँ, और
और बस खाना बनाने में माहिर होनी चाहिए, ज्यादा फैशनेबल नहीं हो, लेकिन कपड़े पहनने का सलीका आना चाहिए। बस ये समझ लो कि आपकी परछाई चाहिए।
ऐसी लड़कियां अब नहीं मिलती। <laughs> अरे आजकल के जमाने में इतनी खूबियां एक लड़की में पाना बहुत मुश्किल।
जब आप में है तो अगर हम ढूंढेंगे तो किसी ना किसी में होगी।
कौन है बता, कौन है
कौन?
जिसकी तारीफों के इतने पुल बांध रहे हैं आप? कौन है वो लड़की?
अरे कोई लड़की वड़की नहीं, मैं तो बोल रहा था कि
<laughs> शैतान कब मिला रहा है?
मिलाऊंगा, जल्दी मिलाऊंगा। <laughs> मिलवाता हूँ।
बजाज आमंड प्रस्तुत करते हैं Hum Phir Milenge.